टेक्नोलॉजी की बदलती हुई ज़माने में सुरक्षित रहना काफ़ी मुश्किल हो गया है और हम तब तक सुरक्षित नहीं रह सकते हैं जब तक हमारे पास सही नॉलेज ना हो। और इसलिए मैंने यूट्यूब पे स्टार्ट किया है be secure be safe series, और इस सीरीज़ की सभी वीडियो आप लोग ज़रूर देखना, नीचे मैंने प्लेलिस्ट दे दिया है। और एक ज़रूरी बात, इस सीरीज़ की सभी वीडियो मैंने क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस के साथ अपलोड किया है, तो कोई भी यूट्यूबर इस सीरीज़ की किसी भी वीडियो को अपने चैनल पर अपलोड कर सकता है। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे ऐसा एक मालवेयर के बारे में जिसे हम स्पाइवेयर नाम से जानते हैं, लेकिन पहले जान लेते हैं मालवेयर किसे बोला जाता है। दोस्तों जिस सॉफ्टवेयर को specifically computer system, mobile device जैसी चीज़ों को डिसरप्ट यानी कि नाकाम करने के लिए या फिर डैमेज करने के लिए या फिर अनऑथराइज एक्सेस को गेन करने के लिए, पाने के लिए बनाया जाता है, उस सॉफ्टवेयर को यानी कि उस मैलिशियस सॉफ्टवेयर को मालवेयर बोला जाता है। और ये मालवेयर दो तरीके से हमारे डिवाइस में आते हैं। एक है होता है ऑनलाइन, ऑनलाइन ही ज़्यादातर आते हैं। जैसे आप कोई भी मैलिशियस वेबसाइट पे जाके वहाँ पर एड्स पर क्लिक करते हो या फिर कोई भी मैलिशियस वेबसाइट पे जाके आप pirated movies, pirated games, pirated कुछ भी डाउनलोड करते हो या फिर मॉडिफाइड एप्लीकेशंस डाउनलोड करते हो और उसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हो, तो उसके थ्रू मालवेयर आपके मोबाइल में आ सकता है। या फिर कोई भी मैलिशियस मेल आपको कुछ किसी ने भेजा है, उस पर जो भी अटैचमेंट फाइल है उसे आप डाउनलोड करते हो या फिर कोई भी लिंक है वहाँ पर आप क्लिक करते हो तो उसके थ्रू आपके फ़ोन में मालवेयर आ सकता है। या फिर ऑफलाइन सोर्सेज से भी आ सकता है, जैसे आप कोई भी malicious CD, DVD, pen drive अपने डिवाइसेस में यूज़ करते हो तो उस तरीके से भी मालवेयर आपके फ़ोन में आ सकता है। और मालवेयर बहुत सारे तरीके का होता है, लेकिन इस वीडियो में बात करेंगे spy software यानी कि स्पाइवेयर के बारे में। दोस्तों हम पहले ये क्लियर कर लेते हैं स्पाई किसको बोलते हैं। दोस्तों मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैंने एक आदमी को हायर किया और वो आदमी जाकर आपके पास जाता है और आपको बिना बताए आपकी हर एक्टिविटीज़ को वो कलेक्ट करता है और मेरे साथ शेयर करता है, आपको बिना बताए ही मेरे साथ शेयर कर देते हैं, तो वो आदमी को बोलता है स्पाई। अब जब कोई एक एप्लीकेशन, एक सॉफ्टवेयर ये काम करता है तो उसे spy software यानी कि स्पाइवेयर बोलता है। तो दोस्तों अब एक एक करके जान लेते हैं कि स्पाइवेयर काम कैसे करते हैं, आपके फ़ोन तक स्पाइवेयर कैसे पहुंचता है और स्पाइवेयर आपके मोबाइल में है या नहीं है आप कैसे जान सकते हो। अगर आपके फ़ोन में स्पाइवेयर है तो आप कैसे उसे रिमूव कर सकते हो, कैसे बच सकते हो, सभी चीज़ें एक एक करके कवर करेंगे, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। स्टेप नंबर वन, स्पाइवेयर काम कैसे करते हैं। दोस्तों मार्केट में बहुत सारे स्पाई प्लेटफॉर्म हैं, जैसे कि FamiSafe, Spyra, Spyzie, spy phone app, Appmia dot com, tracking smartphone dot com, बहुत सारे प्लेटफॉर्म हैं, स्पाई ह्यूमन, ये सभी प्लेटफॉर्म पर जाके इनका एक ऑफिशियल वेबसाइट होता है, वहाँ पे जाके आप अपने फ़ोन नंबर या, या फिर ईमेल आईडी के साथ पासवर्ड देके एक अकाउंट क्रिएट कर सकते हो, साइन अप कर सकते हो।
या फिर गूगल प्ले स्टोर, आईफोन का ऐप स्टोर पे जाके इनका ऑफिशियल एप्लीकेशंस मिल जाएगा। वहाँ पर अपने ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर के साथ पासवर्ड देके साइन अप कर सकते हो, मतलब अकाउंट क्रिएट कर सकते हो और वहाँ पर आपका आईडी बन जाता है। और उसके बाद जिसके ऊपर आप नज़र रखना चाहते हो उसका फ़ोन कुछ देर तक लेके जहाँ पर अपने अकाउंट क्रिएट किया था उन्हीं प्लेटफॉर्म का एप्लीकेशंस उस फ़ोन पर या फिर उस कंप्यूटर पर इंस्टॉल करना होगा आपको। और इंस्टॉल करने के बाद सभी परमिशन देना होगा और परमिशन देने के बाद अपने जिस आईडी को क्रिएट किया था वहाँ पर जिस user name, password, email email ID, phone number दे के अकाउंट क्रिएट किया था वो देखिए आपको यूज लॉगिन करना पड़ेगा, साइन इन करना पड़ेगा और उसके बाद सारे कंट्रोल आपके फ़ोन में आ जाएगा। उसकी हर एक एक्टिविटी आप देख सकते हो, हर एक सोशल मीडिया पे वो क्या करते हैं, क्या मैसेज करते हैं, मोबाइल पे क्या मैसेज करते हैं, किसके साथ कितना टाइम बात करते हैं, क्या बात करते हैं, उसके माइक्रोफोन किसी भी वक्त आप रिमोटली स्टार्ट कर सकते हो, कैमरा में आप चालू करके देख सकते हो किसी भी वक्त, चाहे वो कैमरा ऑन करे या ना करे, आप अपने आप से ही देख सकते हो, अपने ही फ़ोन से सभी चीज़ें कर सकते हो, पूरा कंट्रोल आपके पास हो जाएगा। और आप उसे उस फ़ोन को भी कंट्रोल कर सकते हो कि कितना कौन सा एप्लीकेशन कितना टाइम ये चला सकता है, नहीं चला सकते, वो आप रिमोटली टाइम सेट कर सकते हो, सभी चीज़ें आपके हाथ में हो जाता है। क्या किसी के ऊपर नज़र रखने के लिए स्पाई प्लेटफॉर्म को यूज़ करना चाहिए? इसका जवाब पहले ना है। ना क्यों है? इसका तीन कारण है। एक तो है ये पेड होता है, मतलब हर एक प्लेटफॉर्म पेड होता है, आपका पैसा खर्च होगा। दूसरा है ये इलीगल है, अगर आप करते हुए पकड़े गए तो आपको जेल हो सकता है, जेल हो सकता है क्या जेल होगा। और तीसरा है उस स्पाई प्लेटफॉर्म का ही डेटा अगर लीक हो जाए, बड़े बड़े कंपनीज का डेटा तो लीक हो जाता है, तो इनका डेटा अगर लीक हो जाए तो जिसको अपने जिसके मोबाइल में स्पाई एप्लीकेशन यूज़ करके उस फ़ोन को हैक किया था तो उसका डेटा लीक हो जाएगा। अगर उसके फ़ोन में पर्सनल कुछ चीज़ें हैं वो वो लीक हो जाएगा, या फिर ऐसा कुछ चीज़ें हैं जो लीक होने पर उसका जान को खतरा हो सकता है, तो वो लीक होने पर उसको तो मतलब आप समझ ही सकते हो, तो उसका जान का भी खतरा हो सकता है। तो आपको ये बिल्कुल ही नहीं करना है, खतरनाक चीज़ होता है, आपको भी मुश्किल, आप भी मुश्किल में फंस सकते हो और जिसका करोगे वो भी मुश्किल में फंस सकता है, तो ये नहीं करना चाहिए। और इसका जवाब हाँ किस लिए है कि अगर आपके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं वो स्मार्टफोन यूज़ करते हैं तो ओवर यूज़ करते हैं, आप उस पर कंट्रोल करना चाहते हो तो वो स्पाई जो भी स्पाई एप्लीकेशन है उसके फ़ोन में भी आप इंस्टॉल कर दो, आपके पास भी कर दो, और उसके ऊपर नज़र रख के मतलब वो हर एक एप्लीकेशन पे पूरा फ़ोन पर वो क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं, सभी चीज़ आप देख सकते हो। और जो एप्लीकेशंस वो बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, मान लीजिए बहुत ज़्यादा गेम खेलते हैं, बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पर बिजी रहते हैं, तो वहाँ पर भी आप <coughs> टाइम सेट कर सकते हो कि इतना टाइम तक ये एप्लीकेशंस को मेरा बच्चा यूज़ करेगा, तो टाइम भी सेट हो जाएगा, उससे ज़्यादा यूज़ नहीं कर पाएगा। उसके अलावा और भी बहुत कुछ चीज़ें हैं, जैसे गाली गलौज का ऑप्शन होता है, बंद कर दोगे ना उसके मोबाइल में गाली गलौज वाला वर्ड आएगा ना वो भेज पाएगा। या फिर एडल्ट कंटेंट बंद करने का ऑप्शन होता है, आप अगर बंद कर दोगे ना ही उसके मोबाइल में एडल्ट कंटेंट आएगा, ना ही बुक सर्च करके देख पाएगा। तो इसे अच्छे काम के लिए भी यूज़ किया जा सकता है, बुरे काम के लिए यूज़ किया जा सकता है। बुरे काम के लिए यूज़ बिल्कुल ही मत करना, ये बहुत गलत होता है और आपको आप खुद भी मुश्किल में फंस सकते हो। तो आपके फ़ोन में कोई स्पाइवेयर है या फिर नहीं है, आपको कैसे पता चलेगा? साइड में इंस्ट्रक्शन आपको मिल जाएगा, फॉलो कर लेना। सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करना है और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद नीचे की तरफ आप लोगों को गूगल का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर क्लिक करना है। और वहाँ पर क्लिक करने के बाद सिक्योरिटी का ऑप्शन मिलेगा, सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। और सिक्योरिटी पे क्लिक करने के बाद गूगल प्ले प्रोटेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पर क्लिक करना है। और वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको ये वाला चीज़ क्लियरली दिख जाएगा। अगर आपको ये चीज़ दिख रहा है तो आपके फ़ोन में कोई स्पाइवेयर नहीं है। अगर इसके बदले ऐसा कोई एप्लीकेशंस दिखा रहा है जो एप्लीकेशंस आपके जो मेनू खोलने के बाद जितने सारे ऐप्स होता है दिखाता है, उसके अंदर वो एप्लीकेशंस नहीं है, एक अलग ही एप्लीकेशंस दिखा रहा है, तो ये कोई स्पाइवेयर है या फिर कुछ भी दिखा रहा है तो ये स्पाइवेयर है। तो ये डायरेक्ट अनइंस्टॉल नहीं होगा, इसके लिए दो ही स्टेप है। स्टेप नंबर वन, आपको मोबाइल पे सेटिंग्स पे जाना है दोबारा, और सेटिंग्स पे जाने के बाद एडमिनिस्ट्रेशंस का ऑप्शन मिलता है, वो ढूंढना है। अलग अलग फ़ोन में एडमिनिस्ट्रेशंस का ऑप्शन अलग अलग जगह पे मिलता है। सबसे बेस्ट तरीका है सेटिंग्स के एकदम ऊपर जो सर्च का ऑप्शन मिलता है वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन सर्च कर लेना है और सर्च करने के बाद एडमिनिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन आएगा वहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वही एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर भी दिख जाएगा, वहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको डीएक्टिवेट का ऑप्शन मिलेगा, डीएक्टिवेट कर लेना है। और उसके बाद आपको जो ऐप मैनेजर का सेटिंग मिलता है मोबाइल पर, सबसे पहले आपको मोबाइल पे सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद किसी मोबाइल में ऐप, किसी मोबाइल पे ऐप्स, किसी मोबाइल में ऐप मैनेजर, किसी मोबाइल में एप्लीकेशन मैनेजर, अलग अलग ऑप्शन मिलता है, वहाँ पर क्लिक करना है। और उसके बाद जिस एप्लीकेशन को आपने डीएक्टिवेट किया था उसको अनइंस्टॉल करना है। तो उसके बाद आपका जो स्पाइवेयर है मोबाइल से हट जाएगा। और दूसरा स्टेप, अगर आपको इतना कुछ नहीं करना है तो सिंपल है, आप अपने मोबाइल पर रीसेट डेटा फैक्ट्री का जो ऑप्शन होता है, रीसेट का जो ऑप्शन होता है, वो रीसेट कर दीजिए। जितने सारे मोबाइल में डेटा है, स्पेशली इंस्टॉल्ड सॉफ्टवेयर है, सभी चीज़ें एकदम छूमंतर हो जाएगा, गायब हो जाएगा, अनइंस्टॉल हो जाएगा। आप ऐसे भी कर सकते हो। दोस्तों अगले वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रैंसमवेयर के बारे में वीडियो आने वाला है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल बटन पर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं अगले वीडियो अपलोड कर दूं आपके फ़ोन में तुरंत पहुंच जाए। तो इस वीडियो के बारे में आपका कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट जरूर कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।